Hello friends, Supriya kitchen TV पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। चलिए आज का रेसिपी देख लेते हैं। तो मैं यहाँ पे कुकर cake मिक्स लिया हुआ है। आज आप इसी का यूज़ करके cake बना रहे हैं। तो इसकी रेसिपी यहाँ पे पीछे दिया गया हुआ है, इसी के अकॉर्डिंग आपको बनाना है। ये 150 ग्राम का है और इसका प्राइस भी यहाँ पे दिया हुआ है वन थर्टी फाइव रुपीज़ का है। आप इसे आसानी से कोई भी मार्केट में से ला सकते हैं, फिर ऑनलाइन भी ऑर्डर इसे कर सकते हैं। तो चलिए पैकेट को निकाल देते हैं। आज हम यहाँ पे टेस्टी सा यमी सा cake बनाने जा रहे हैं। आज हमारे घर में सबको cake खाने का मन कर रहा था, तो मैंने सोचा चलिए घर में पैकेट है तो इसी का cake बना लेती हूँ। तो वैसे भी क्रिसमस आ रहा है तो मैं यहाँ पे Christmas cake भी बना लेती हूँ, वैसे भी वीडियो भी हो जाएगा, तो इसलिए मैं यहाँ पे आज cake बना रही हूँ। तो इसे मैं यहाँ पे पाउडर को निकाल देती हूँ। देखिए प्रीमिक्स जो है ऑलरेडी इसमें सारा चीज़ ऐड किया हुआ था है, तो इसमें आपको ज़्यादा कुछ नहीं ऐड करना है। तो पाउडर को मैं यहाँ पे बाउल में निकाला हुआ है। मैं यहाँ पे पानी लिया हुआ है वन ट्वेंटी एम एल, तो पीछे दिया था उतना ही यूज़ करना है आपको। आप चाहे तो पानी की जगह दूध भी यूज़ कर सकते हैं। तो अच्छी तरीके से बैटर को मिला लीजिए, ज़्यादा पानी वगैरह नहीं ऐड करना है। तो एकदम स्मूथ सा इसे मिलाना है आपको, स्मूथ सा बैटर बनना चाहिए। तो देखिए कितना स्मूथ बैटर बना हुआ है ना। तो इसमें हम यहाँ पे तेल ऐड करेंगे, ऑयल। यहाँ पे मैं यहाँ पे दो टेबल स्पून ऑयल ऐड कर देती हूँ, टू एंड हाफ। तो एक टेबल स्पून ऐड किया हुआ है। फिर से मैं यहाँ पे एक टेबल स्पून और ऐड कर देती हूँ। यहाँ पे रिफाइंड ऑयल ही यूज़ करना है आपको, सरसों का तेल बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है। तेल का स्मेल cake में आ जाएगा, वरना आप सरसों का तेल यूज़ करोगे तो। मैं यहाँ पे two and half table spoon जो है तेल ऐड किया हुआ है और इसे अच्छी तरीके से मिला लेती हूँ। तेल डालने के बाद देखिए बस तेल और पानी ही यूज़ किया हुआ है, ज़्यादा या इसमें स्वीट वगैरह चीनी वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं है। तो मैं यहाँ पे इसे मिलाने के बाद दो मिनट के लिए रेस्ट के लिए रखना है, दो मिनट के लिए। तो मैं यहाँ पे cake टिन लिया हुआ है छः इंच का, तो इसमें मैं यहाँ पे थोड़ा सा घी या बटर लगा सकते हैं या फिर तेल भी लगा सकते हैं। बटर पेपर रखा हुआ है, आप बटर पेपर नहीं है तो आप तेल लगाने के बाद थोड़ा सा मैदा छिड़क दीजिए, स्प्रिंकल कर दीजिए चारों ओर से और एक्स्ट्रा मैदा हटा लीजिए, आपका cake टिन रेडी हो जाएगा। तो यहाँ पे दो मिनट हो चुके हैं, तो सारा बैटर मैं यहाँ पे cake टिन में ऐड कर देती हूँ। आप चाहे तो इसमें थोड़ा सा आपको चॉकलेट फ्लेवर का cake चाहिए तो आप इसमें थोड़ा सा चॉकलेट वाला फ्लेवर भी आप ऐड कर सकते हैं, जैसे कॉफ़ी पाउडर वगैरह या फिर कोको पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। नहीं तो आपको इसकी जगह यहाँ पे चॉकलेट प्रीमिक्स भी मिल जाता है, तो आप वो ला के बना सकते हैं। तो सारा बैटर cake टिन में डालने के बाद हल्का सा उसे टैप कर दीजिए और उसके बाद मैंने यहाँ पे ऑलरेडी पाँच मिनट पहले ही कुकर रखा था फ्रीट होने के लिए नमक डाल के, और उसके अंदर एक स्टैंड रखा हुआ है और यहाँ पे लीड क्लोज कर देते हैं। ऊपर का सीटी विजिल निकालना है आपको, विजिल बिना विजिल के ही आपको बंद करना है।
तो मैं यहाँ पे व्हिपिंग पाउडर और उसे बेक होने के लिए थर्टी टू फोर्टी मिनट्स तक गैस को मीडियम फ्लेम पे रखकर उसे बेक होने के लिए रख देते हैं। तब तक हम यहाँ पे क्रीम बना लेते हैं। तो मैं यहाँ पे एक कप जितना जो हो व्हिपिंग क्रीम लिया हुआ है। आप आधा किलो के लिए cake के लिए आप एक कप क्रीम ले सकते हैं। तो मैं यहाँ पे चिल्ड व्हिपिंग क्रीम लिया हुआ है तो इसे मैं यहाँ पे एक पतीले में डाल देती हूँ। आप चाहे तो कोई भी बाउल वगैरह यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास व्हिपिंग लिक्विड रूप में क्रीम नहीं है तो आप आसानी से मार्केट में जो व्हिपिंग पाउडर होता है वो मिल जाता है, आप लाके बना सकते हैं। जो लिक्विड रूप में होता है वो आसानी से नहीं मिलता है तो आप पाउडर लाके इसे बना सकते हैं। तो मैं यहाँ पे इसे इलेक्ट्रिक बीटर से अच्छी तरीके से बीट कर देती हूँ। तो देखिए अच्छी तरीके से बीट हो चुका है। थोड़ा सा मैं यहाँ पे वेनिला एसेंस ऐड कर देती हूँ, क्योंकि आज हम यहाँ पे वेनिला फ्लेवर का cake बना रहे हैं तो मैं यहाँ पे दो से तीन ड्रॉप जो है वेनिला एसेंस ऐड कर देती हूँ और फिर से इसे हल्का सा बीट कर देती हूँ ताकि जो एसेंस है चारों ओर से अच्छे से क्रीम में फैल जाए। अगर आपके पास इलेक्ट्रिक बीटर नहीं है तो हैंड मिक्सर से भी आप इसे कर सकते हैं। तो देखिए हैंड मिक्सर से करने से थोड़ा सा लेट होता है तो ज़्यादा समय लगता है। इलेक्ट्रिक बीटर से करोगे तो आधे घंटे में हो जाता है, आधे घंटे या फिर जल्दी से भी बन जाता है। देखिए इस तरह की इस तरीके से स्टिकी बनना चाहिए, तो ये नीचे नहीं गिर रहा है, मैं यहाँ पे दिखा रही हूँ आपको। तो परफेक्ट तरीके का हमारा क्रीम बन के रेडी हो चुका है। क्रीम को फ्रिज में रख देते हैं। तब तक यहाँ पे देखिए हमारा cake भी बेक हो चुका है, स्पॉन्ज भी। तो थर्टी टू फोर्टी मिनट्स हो चुके हैं। तो देखिए कितने बढ़िया तरीके से फूला हुआ है हमारा स्पॉन्ज। तो मैं यहाँ पे एक टूथपिक ले लेती हूँ, चेक कर देती हूँ अंदर से अच्छे तरीके से ये बेक हुआ है नहीं। तो परफेक्ट तरीके से ये प्लेन निकल रहा है, तो समझ लेना आपका cake बेक हो चुका है। तो इसे हमें यहाँ पे ठंडा होने के लिए रखना होगा। ठंडा हो जाने के बाद मैं यहाँ पे इसे हल्के से किनारों को छुड़ा लेती हूँ। पूरी तरीके से ठंडा हो जाने के बाद ही आपको इसे यूज़ करना है। अगर आप गर्म में ही वैसे ही करोगे तो इसके क्रम्स वगैरह निकल सकते हैं कट करते समय। तो मैं यहाँ पे बटर पेपर को हटा देती हूँ। देखिए कितना स्पॉन्ज और कितना बढ़िया बना हुआ है, इसका स्ट्रक्चर वगैरह आप देख सकते हैं। मैं यहाँ पे प्रेस कर रही हूँ तो ये कैसे ऊपर आ रहा है। बिल्कुल इसी तरीके से स्पॉन्ज हमें मिला होना चाहिए cake बनाते समय। तो मैं यहाँ पे इसे कट लगा लेती हूँ। पहले यहाँ पे निशान बना लेती हूँ। तो धीरे से अच्छे से कट कर दीजिए। मैं यहाँ पे दो लेयर बना रही हूँ इसका। तो देखिए धीरे धीरे से अच्छे से किनारों को इस तरीके से पहले लेयर्स बना लीजिए, लाइन बना लीजिए और उसके बाद बीच में अच्छे तरीके से कट कर दीजिए। तो देखिए मैं यहाँ पे दो पार्ट निकाला हुआ है, इसे साइड में रख देती हूँ। चलिए अब हम cake की बनाने की तैयारी कर देते हैं। तो मैं यहाँ पे पाइपिंग बैग लिया हुआ है, पाइपिंग बैग को एक ग्लास में डाल देती हूँ ताकि क्रीम डालते समय आसानी हो जाए। तो मैं यहाँ पे क्रीम को इसमें ऐड कर देती हूँ। आपको जितना चाहिए उतना क्रीम आप पाइपिंग बैग में ऐड कर सकते हैं।
मैंने यहाँ पे सारा क्रीम थोड़ा थोड़ा करके पाइपिंग बैग में भर देती हूँ, जितना लगता है मुझे उतना। तो मैं यहाँ पे दो से तीन चम्मच जितना जो है भरा हुआ है, बड़ा चम्मच। तो इसे मैं यहाँ पे अच्छी तरीके से सेट कर देती हूँ। बहुत ही सिंपल है cake बनाना भी, आप बेकरी से भी अच्छा घर पे ही cake बना सकते हैं आप, ज़्यादा समय भी नहीं लगेगा, जल्दी से बन जाता है, ज़्यादा खर्चा भी नहीं। अगर आप क्रीम्स वगैरह नहीं बनाना चाहते तो आप बिस्किट का cake भी बना सकते हैं। तो मैं यहाँ पे एक बाउल में अलग सा क्रीम निकाला हुआ है, इसमें मैं यहाँ पे रेड कलर डाल देती हूँ, लिक्विड कलर है। आप चाहे तो जो अगर आपके पास ये अवेलेबल नहीं है तो जो घर में फूड कलर होता है वो भी यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पे इसके अंदर दो कलर यूज़ कर देती हूँ। तो पहले यहाँ पे रेड कलर डाल के अच्छी तरीके से मिला लेती हूँ। देखिए ये बढ़िया तरीके से मैं यहाँ पे दो कलर यूज़ किया था, तो आप देख सकते हैं कितना प्यारा सा कलर आया हुआ है। ये दोनों कलर यूज़ किया हुआ है मैंने, तो देख सकते हैं आप यहाँ पे। तो चलिए ये भी अच्छी अच्छी तरीके से क्रीम रेडी हो चुका है। तो मैं यहाँ पे एक छोटा सा स्टार नोजल लिया हुआ है, तो इसे मैं यहाँ पे पाइपिंग बैग में ऐड कर देती हूँ। देखिए छोटा लिया हुआ है, छोटा मुंह वाला, आप चाहे तो बड़ा भी ले सकते हैं, आप अपने हिसाब से cake बना सकते हैं। तो मैं यहाँ पे ग्लास में पाइपिंग बैग को डाल देती हूँ और उसके बाद जो हमने कलर का क्रीम बनाया था तो उसे मैं यहाँ पे पाइपिंग बैग में भर देती हूँ। अगर आपका क्रीम हल्का सा मेल्ट हो रहा है तो, तो आप इसे दो मिनट या पाँच मिनट के लिए आप फ्रिज में रख सकते हैं। तो देखिए मैं यहाँ पे इसे सेट कर दिया हुआ है, इसे जो नीचे का हिस्सा है उसे कट कर देती हूँ। तो चलिए अब cake बना लेते हैं। अगर आपके पास टर्निंग टेबल वगैरह नहीं है तो इस तरह का नीचे कोई भी बर्तन रख दीजिए और इस तरीके से ऊपर प्लेट या थाली उल्टा रख दीजिए। तो मैं यहाँ पे थाली को ही थोड़ा सा जो क्रीम था उसे लगा लेती हूँ और हमारा जो बेस है उसे भी हम रख देते हैं। जो नीचे का बेस हमने दो लेयर कट किया था, नीचे का बेस ही नीचे रख देती हूँ। और उसके बाद मैं यहाँ पे शुगर सिरप बनाया हुआ, दो से तीन चम्मच चीनी ऐड किया हुआ है और पानी ऐड किया हुआ है। तो दोनों को अच्छी तरीके से मिलाने के बाद इसके ऊपर हम शुगर सिरप ऐड कर देते हैं। आपको जितना मीठा चाहिए उतना आप इसके अंदर शुगर सिरप ऐड कर सकते हैं। देखिए नीचे की ओर थोड़ा सा ही ऐड करना है, ज़्यादा नहीं। तो देखिए अच्छी तरीके से मैं यहाँ पे शुगर सिरप लगाया हुआ है। और उसके बाद जो पाइपिंग बैग में हमें क्रीम फिल किया था, तो क्रीम इस तरीके से पाइपिंग बैग से करोगे तो आसानी हो जाएगी cake बनाने में भी। तो देखिए क्रीम भी इक्वली फैलेगा, अगर आप वैसे ही करोगे तो आता है तो आप वैसे कर सकते हैं, मगर इस तरह से करने से आसानी हो जाएगी आपको क्रीम फिल करने में। तो मैं यहाँ पे धीरे से अच्छी तरीके से चारों ओर से क्रीम को फैला लेती हूँ और ज़्यादा समय नहीं लगेगा पाइपिंग बैग में आप इस तरीके से फिल करके करोगे तो। देखिए ज़्यादा कुछ नहीं लगता है, आप चाकू से भी इसे क्रीम फैला सकते हैं अगर इस तरीके से स्पैचुला वगैरह आपके घर में नहीं है तो। तो देखिए क्रीम अच्छी तरीके से फैल चुका है। तो मैं यहाँ पे दूसरा लेयर भी रख देती हूँ, ऊपर का लेयर जो है। तो मैं यहाँ पे ऊपर का जो बोन शेप में आया था उसे नहीं कट किया हुआ है, तो मैं यहाँ पे अभी कट कर देती हूँ इसे।
कट करने के बाद इस, इसके ऊपर मैं यहाँ पे शुगर सिरप ऐड कर देती हूँ। उसे कट करना ज़रूरी है क्योंकि हमें यहाँ पे इसके ऊपर शुगर सिरप ऐड करना है। तो शुगर सिरप अच्छी तरीके से अंदर तक जाए, इसीलिए आपको इसे कट करना है जो ऊपर डोम शेप में आया होता है उसे। तो इसे भी मैं यहाँ पे शुगर सिरप लगाया हुआ है। तो मैं यहाँ पे पहले क्रम कोट कर देती हूँ धीरे धीरे से। क्रम को करना ज़रूरी है, नहीं तो आपका cake अच्छा नहीं बनेगा। आप डायरेक्टली वैसे ही बनते, बनाने जाओगे तो जो सारा स्पॉन्ज का जो क्रम्स है वो क्रीम में आ जाता है, इसलिए पहले आपको क्रम कोट करना है। इस तरह का कोई भी आप चाहे तो कार्ड वगैरह ले सकते हैं, जैसे एटीएम कार्ड, डेबिट कार्ड वगैरह जो डिवाइड हो चुका है उससे यूज़ करना है, जो चालू है उसे उसे यूज़ नहीं करना है। या फिर आपके पास स्क्रैपर्स वगैरह है तो वो भी यूज़ कर सकते हैं, या फिर जैसे जो जेरोक्स कागज़ होते हैं वो भी यूज़ कर सकते हैं आप। तो मैं यहाँ पे से चारों ओर से ऊपर से भी अच्छी तरीके से क्रम कोट कर देती हूँ और एक्स्ट्रा क्रीम हटा देती हूँ। तो इसे क्रम कोट करने के बाद आप इसको फ्रिज में रखना होगा ताकि cake जो है अच्छी तरीके से सेट हो सके और हमें बाद में इसे क्रीम लगाते समय अच्छी तरीके से आसानी से फैल जाए। तो देखिए ऊपर से भी मैं यहाँ पे अच्छी तरीके से फैला लेती हूँ और इसे क्रम कोट कर लिया हुआ है मैंने। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया लग रहा है ना। पहले से आप इस तरीके से क्रम कोट करेंगे तो, तो जो अंदर का क्रम्स है वो नहीं आएंगे क्रीम में cake बनाते समय। न्यू ईयर भी आने वाला है और क्रिसमस भी आने वाला है, तो आज मैं यहाँ पे Christmas cake बना रही हूँ। अगर आपको न्यू ईयर की cake चाहिए तो आप CMENT करके ज़रूर बताना कैसा cake चाहिए, वो भी मैं यहाँ पे बनाऊँगी। तो देखिए अच्छी तरीके से मैं यहाँ पे एक्स्ट्रा क्रीम हटा रही हूँ, जितना एक्स्ट्रा है उतना, और थोड़ा थोड़ा करके अच्छी तरीके से मैं यहाँ पे चारों ओर से क्रम कट कर देती हूँ उसी को ही। कितना सिंपल है ना, घर में ही यमी सा cake आप बना सकते हैं, बाहर के लाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको, जितना चाहिए उतना cake आप बना सकते हैं। तो मैं यहाँ पे पाँच छः मिनट के लिए फ्रिज में रख देती हूँ। तो यहाँ पे पाँच मिनट के लिए मैं फ्रिज में रखा था, तो ये बढ़िया तरीके से सेट हो चुका है। फिर से मैं यहाँ पे पाइपिंग बैग में क्रीम ऐड किया हुआ है। तो अब यहाँ पे क्रीम को फैला लेंगे, चारों ओर से अच्छी तरीके से लगाना होगा। इस तरीके से आप पाइपिंग बैग में रख डालकर करोगे तो अच्छे से फील होगा। तो देखिए मैं यहाँ पे चारों ओर से अच्छी तरीके से जितना क्रीम चाहिए आपको, जितना इसका क्रीम का लेयर चाहिए उतना आप क्रीम लगा सकते हैं। अब मैं यहाँ पे इसे चारों ओर से अच्छी तरीके से प्लेन कर देती हूँ। आप स्क्रैपर भी यूज़ कर सकते हैं अगर आपके घर में स्क्रैपर वगैरह अवेलेबल है तो। तो ऊपर का भी क्लीन कर देती हूँ। देखिए कितना बढ़िया तरीके से cake बनाया ना हमारा। बहुत ही सिंपल और इजी है cake बनाना, ज़्यादा कुछ नहीं लगता है, कम खर्चे में आप बना सकते हैं। आप चाहे तो बिस्किट और ब्रेड का भी cake बना सकते हैं। वही कैसे बनाना है उसका Video चाहिए तो हमारे चैनल पर बहुत सारे Video अपलोड है, आप देख सकते हैं, वहाँ से चेक कर सकते हैं।
और मैंने यहाँ पे थोड़ा सा लाइन बनाया हुआ है ताकि हमें यहाँ पे आज सेंटा क्लॉस बनाने जा रही हूँ तो इसके लिए मैं यहाँ पे थोड़ा सा उसका लाल लाल टोपी बनाना चाहिए ना तो इसीलिए मैं यहाँ पे थोड़ा सा इस तरीके से छोटे छोटे से मोदक जैसे डॉट डॉट्स बना रही हूँ। देखिए स्टार नोजल से आप जैसा चाहिए वैसा डेकोरेशन आप इसके ऊपर कर सकते हैं। तो देखिए सारा अच्छी तरीके से जहाँ जहाँ जगह है उस वहाँ पे थोड़ा सा डॉट डॉट्स बना लीजिए और इसका थोड़ा सा मैं यहाँ पे इसके ऊपर बॉर्डर बना लेती हूँ वाइट वाला। तो देखिए मैं यहाँ पे अच्छी तरीके से आप चाहे तो इसके ऊपर थोड़ा सा जैसा चाहे वैसा बॉर्डर बना सकते हैं। और मैं यहाँ पे फिर से पाइपिंग बैग में क्रीम भर के लिया हुआ है। देखिए इस तरीके से मैं यहाँ पे इसे लाइंस बना लेती हूँ छोटे छोटे से। जैसे सेंटा क्लॉस होता है ना, बिल्कुल उसी तरीके से आज हम यहाँ पे सेंटा क्लॉस बना रहे हैं क्रिसमस डे के लिए। अगर आपको क्रिसमस ट्री की cake चाहिए तो वो भी बताना, मैं बनाने की कोशिश करूँगी। तो देखिए इस तरीके से हल्का सा बॉर्डर बना लेती हूँ मैं यहाँ पे। तो टोपी के ऊपर एक वाइट वाला होता है तो उसे भी यहाँ पे बना लेती हूँ। तो देखिए बढ़िया तरीके से ये भी बन के रेडी हो चुका है। अब यहाँ पे आँखें और मूछें बना लेते हैं। पहले यहाँ पे वाइट वाला क्रीम लगाऊँगी और बाद में इसके ऊपर चॉकलेट लगाऊँगी, जो काले कलर का होता है, चॉकलेट कलर। तो धीरे से अच्छे से यहाँ पे पहले मूछें बनाएँगे, लाइन बनाएँगे और उसके बाद बड़े वाले मूछें बनाएँगे। तो एक हल्का सा लाइन बना लीजिए मूछों का। तो मैं यहाँ पे चॉकलेट लिया हुआ है, चॉकलेट को आँखों के ऊपर लगा लेती हूँ, मेल्ट करके लिया हुआ है। तो आँखें भी रेडी हो चुके हैं हमारे। और यहाँ पे जो स्टार नोज़ल था उसी से मैं यहाँ पे मूछें बना लेती हूँ। देखिए कितना बढ़िया तरीके से मूछें बनाया हुआ है ना। और यहाँ पे नाक भी बनाएँगे लाल रेड कलर का। तो हल्का सा एक मोदक बनाएँगे, डॉट्स देंगे। तो हमारा सेंटा क्लॉस लगभग बन के रेडी हो चुका है हमारा, आप देख सकते हैं कितना सिंपल और कितना यमी लग रहा है, जैसे बिल्कुल बेकरी में मिलता है उसी तरीके से आप घर पे बना सकते हैं। और नीचे में यहाँ पे थोड़ा सा रेड कलर का क्रीम बचा था तो बॉर्डर बना लेती हूँ। आपको जैसा चाहिए वैसा बॉर्डर बना सकते हैं। मैं यहाँ पे सिंपल और नॉर्मल तरीके का बॉर्डर बनाया हुआ है। देखिए कितना सिंपल और टेस्टी सा हमारा सेंटा क्लॉस बन के रेडी हो चुका है। आप आप सभी को पसंद आए तो लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। और हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना, ताकि ऐसे ही मज़ेदार रेसिपी आपको मिलते रहेंगे। कोई रेसिपी चाहे तो COMMENT करके ज़रूर बताना। तो देखिए मैं यहाँ पे इसे कट करके भी दिखा रही हूँ, अंदर से भी कितना बढ़िया तरीके से इसका लेयर्स बना हुआ है। और आप भी इस सेंटा क्लॉस ज़रूर बनाइए इस क्रिसमस डे पर, बहुत ही यमी बनता है और टेस्टी भी है। देख सकते हैं आप कितना बढ़िया है। तो चलिए अगले Video मिलते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।